असलामलेकुम एव्यों मैं हूं कवल यू फ्रम फॉन वर्ल्ड और आज स्मार्ट रिव्यूज में हम क्यों मॉबाइल के एक न्यू हैंज़ करेंगे जिसका नाम है डब्यू थर्डिफाइफ करने के बाद हमारे पास हबसे पहले यह स्मार्ट फॉन आया है अब देख सकते हैं इसके फीचर तो स्पेसिफिकेशन के बारे में हम थोड़ी देर में बात करते हैं अधर देन दिस हमारे पास यह वन एंपर कर ट्रेवल चार्जर है डेटा केबल यूजवल सी डेटा केबल यह एंड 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 यूजवल हैंट पी और इसके साथ आया है यह एक कॉम्लिमेंटरी स्क्रीन प्रोटेक्टर के साथ में क्यूमोबाइल डव्यू 35 एक एंट्री लेवल हैंसेट क्यूमोबाइल का अब इसकी बॉड़ी एंड शेप सब से पहले देख लें बहुत शाइनी बैक है इसकी और होरिजॉंटल सी लाइनिंग है इसमें अगर आपको नजर आ रहा हो तो शाइनी और किम वाल की यूजूल ब्रैंड इसमें अब वॉल्यूम की एंड पावव बटन और यहां पर आपको नज़र आ रहा होगा audio jack, USB port इस handset में जो display है it's 4.5 inch LCD display क्योंकि ये एक entry level handset है तो इसका display जो है वो LCD display है screen resolution है इसका 480 x 854 आप को इसके icons देख ले इसका जो DPI है that is 240, 240 DPI एक reasonable DPI है when we talk about an entry level handset तो 240 DPI एक entry level handset के लिए ठीक है इस handset में जो processor यूज हुआ है that is 1.2 GHz quad core processor spectrum के chipset यूज हुआ है इस handset में जो OS यूज हुआ है आपको नजर तो आ रहा होगा इस handset में जो OS है it's Android Lollipop 5.1 इस handset की जो RAM है it's 512 MB RAM 8GB ROM आपको यहां से देख सकते हैं अवेलेबल कितनी है system ने कितनी utilize की है और अगर आपके लिए यह कम पढ़ती है you can always expand it इस जो बैटरी यूज हुई है that is 2000 mAh आप बैटरी में आपको दिखा भी दू यहां से आप यहां से देख सकते हैं it's a dual SIM handset SIM 1, SIM 2 and आप अपने SD card भी इंसर्ट कर सते हैं बैटरी मैं भी रिमूफ नहीं करूंगी because I'll have to tell you about the camera और अगर मैंने बैटरी रिमूफ की तो it will take time अगर वो अन होने में तो टाइम लेगा camera की बात कर रहे थे हम इसमें जो camera है it's 2 megapixel rear cam with a flashlight it's a smart front cam जिसे हम VGA cam भी कहते हैं smart front cam भी कहते हैं VGA cam भी कहते हैं well viewers we were talking about the camera of this handset हम आपको कुछ pictures दिखाना चाहते हैं इस cam की आप ये picture देख लें ये is K2 megapixel rear cam के picture है और इसकी details मैं आपको दिखा देती हूं 630 KB file size है और आप इसका विर्ट देख सकते हैं 1920 x 1080 इसका resolution the next picture is a selfie picture VGA cam और यहां देख सकते हैं details 127 KB और काफी छोटा size है इस file का well viewers that's all for now I hope आपको review पसंद आया होगा और in case कोई question रह गया है आपके दिमाग में you can always write us and we'll get back to you with your answer or for more reviews keep coming back to our website don't forget to follow us on Facebook and Twitter and subscribe us on Dailymotion and YouTube Allah Hafiz